Welcome back to my YouTube channel. आज हम पढ़ने वाले हैं हरियाणा में प्रथम महिला के बारे में। First question is, Mount Everest पर चढ़ने वाली हरियाणा की पहली महिला कौन थी? सो, इसका आंसर है संतोष यादव। संतोष यादव के जन्म की अगर हम बात करें तो इनका जन्म रेवाड़ी के गांव जोनियावास में हुआ था। ये हरियाणा की पहली महिला बनी थी जिन्होंने माउंट एवरेस्ट फतेह किया था। अगर माउंट एवरेस्ट की बात करें, माउंट एवरेस्ट दुनिया की सबसे ऊंची चोटी है जिसकी हाइट है 8848 मीटर, जिसको संतोष यादव ने फतेह किया था और हरियाणा का नाम रोशन किया था। सेकंड क्वेश्चन देखते हैं, हरियाणा अर्जुन पुरस्कार पाने वाली हरियाणा की पहली महिला कौन बनी है? Answer is Geeta Justi. Geeta Justi track and field से रिलेटेड है। ये रनिंग करती थी, रनिंग में इन्हें अर्जुन पुरस्कार मिला है। थर्ड क्वेश्चन देखते हैं, भीम पुरस्कार पाने वाली हरियाणा की पहली महिला कौन बनी है? ये भी गीता जुस्ती हैं। भीम पुरस्कार हरियाणा का खेल में दिया जाने वाला सर्वोच्च पुरस्कार है जिसकी राशि है पाँच लाख रुपए। फोर्थ क्वेश्चन देखते हैं, हरियाणा की पहली महिला एमपी कौन बनी है? चंद्रावती बनी है। हरियाणा की पहली महिला एमएलए की बात करें तो ये स्नेहलता बनी है। स्नेहलता का जन्म हिसार में हुआ है। हरियाणा की पहली महिला राज्यपाल कौन बनी है? ये भी चंद्रावती बनी है। सर्वाधिक बार एमएलए बनने वाली हरियाणा की पहली महिला कौन बनी है? प्रसन्नो देवी बनी है। और प्रसन्नो देवी ही किसी भी प्रांत की, मतलब पूरे देश में पहली महिला विधानसभा अध्यक्ष की बात करें तो वे भी प्रसन्नो देवी ही थी। और ये हरियाणा की पहली महिला विधानसभा अध्यक्ष भी हैं। हरियाणा की प्रथम महिला जेल सत्याग्रही कौन थी? चांदबाई थी। चांदबाई का संबंध हिसार से है। हरियाणा की प्रथम महिला न्यायाधीश कौन है? न्यायमूर्ति किरण आनंद पाल है। हरियाणा की पहली महिला सचिव है मीनाक्षी आनंद चौधरी। साहित्य अकादमी की निर्देशक बनने वाली हरियाणा की पहली महिला डॉक्टर मुक्ति है। साहित्य अकादमी के मुख्यालय की बात करें तो इसका मुख्यालय पंचकुला में है। और साहित्य अकादमी एक पत्रिका प्रकाशित करती है जिसका नाम है हरिगंधा। हरियाणा की पहली महिला बस ड्राइवर की अगर बात करें तो ये है पंकज चौधरी, जिनका जन्म सिरसा के गांव मैनाखेड़ा में हुआ था। हरियाणा की पहली महिला वित्त सचिव है ओम प्रभा जैन। हरियाणा की पहली महिला उपाध्यक्ष है लेखवती जैन। हरियाणा की पहली महिला जो दिल्ली की प्रथम महिला मुख्यमंत्री बनी थी ये है सुषमा स्वराज, जिनका जन्म अंबाला में हुआ था 14 फरवरी 1954 को। ये सेंटर में भी मिनिस्टर रही है, ये वित्त मंत्री भी रही है, फाइनेंस मिनिस्टर जिसको बोलते हैं, और मोदी सरकार में 2014-16 वाले एरा में ये विदेश मंत्री भी रही है, फॉरेन मिनिस्टर भी रही हैं। Thank you, आज के लिए इतना ही। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए bye bye and take care.